दोस्तों, रॉयल ग्रुप आज आपके लिए लेकर आया एक शानदार फ़ोन oppo a15, जो कि मेरे पास किसी कस्टमर ने विद बॉक्स मेरे पास रिपेयर के लिए दिया है। तो आज हम इसमें चेक करेंगे कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। कस्टमर का कहना था कि इसमें शायद कॉम्बो डलवाया था उसने, उसके बाद ये ऑन नहीं हो रहा है। सो हम इसे चेक करेंगे और साथ ही मैं आपको इसका डिसअसेंबलिंग प्रोसेस भी बताऊंगा। सो सबसे पहले हम चेक करते हैं कि कस्टमर ने इसमें क्या भेजा है। तो उस, हम इसमें कवर है, कवर के साथ चेक करते हैं हम ज़रा। और सो ये देखिए, ये कवर के साथ एक मोबाइल है शानदार, जिसके लोग के वाइट कलर में, वाइट शेड में ये फ़ोन है। और, और चेक करते हैं हम ज़रा इसमें बॉक्स में क्या दिया हुआ है। वैसे तो साफ देखने के लिए तो बिल्कुल साफ़ है, क्रैकिंग तो नहीं है इसमें कॉम्बो में। अच्छा, एसेसरी में देखते हैं। ओ my God, इसमें ओरिजिनल अडेप्टर आपको देखने को मिल गया। देखो oppo a15 का पाँच वोल्ट का अडेप्टर इसमें दिया हुआ है, ठीक है। दो एम्पेयर का ये अडेप्टर है, ठीक है, पाँच वोल्ट का अडेप्टर। और सॉरी फ्रेंड्स, मुझे फ़ोन आ गया था। तो I think ये जो शानदार फ़ोन है, इसमें हम प्रॉब्लम चेक करते हैं। तो सबसे फर्स्टली तो हम इसे चार्जिंग में कनेक्ट करके एक बार चेक करेंगे कि ये ऑन नहीं हो रहा है, क्यों नहीं हो रहा है। चार्जिंग जैक तो इसका ख़राब नहीं है। सो फर्स्टली हमें चेक करना होगा। तो मैं इसे चार्जिंग केबल से कनेक्ट कर लेता हूँ। ओके, सो ये देखिए, ये ऑन भी नहीं हो रहा है, कुछ नहीं हो रहा है। हालांकि ये कहना है कि इसमें स्टार्टिंग में क्या है कि ये वाइब्रेट हो रहा था, ये साउंड कर रहा था लगभग ना। सो अभी ये साउंड नहीं कर रहा है। तो मैं इसमें क्या करूँगा कि अपनी जो मेरे पास हॉट मशीन है, मैं इसे कनेक्ट कर रहा हूँ। और कनेक्ट करने के साथ मैं थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड भी वीडियो करूँगा बीच में। अभी आपको <clears throat> ये देखिए, मैं इसे फास्ट फॉरवर्ड इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि आपको पता है हीटिंग में पाँच से सात मिनट तो लगते ही हैं। तो मैं इसे थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर रहा हूँ, सो जिससे ये जल्दी हो जाए। और मैंने थोड़ी सी यहाँ कटिंग की है क्योंकि सेम प्रोसेस है। तो अब मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के लिए ये देखिए, वैसे तो ये इसमें शायद ग्लू लगा हुआ था तो ये थोड़ा तो ओपन हो ही गया है। तो मैं सबसे फर्स्टली इसमें सिम ट्रे रिमूव कर लेता हूँ ताकि ये क्रैक ना हो। <clears throat> Second में कोई पन्नी या गिलास का रैपर एक्स्ट्रा कुछ भी मैं यूज़ कर रहा हूँ। मैं तो गिलास के जो पन्नी होता है उससे ओपन करूँगा इसे इलेवन डी के रैपर से। सो ये देखिए, इजीली रिमूव हो गया, लेकिन कई बार इजीली नहीं होता है, सेफ्टी से आपको करना होता है। फिंगरप्रिंट पत्ता भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है अंदर। सो ये देखिए, रिमूव मैंने कर दिया इसे। सो इसमें बहुत सारे स्क्रू लगे हैं, देखने में कंडीशन में ओके है। बैटरी इसकी चेंज हुई है, तो इसमें बैटरी भी किसी और कंपनी की लगी हुई है। सो इसके स्क्रू जो है उन्हें हम निकाल लेते हैं।
सो इसमें कम स्क्रू भी इसमें दो चार ही लगे हुए हैं। और ये देखेंगे फ्रेंड, यहाँ पे इसमें एक स्क्रू भी गलत लगा हुआ है, जिस वजह से इसमें फिंगरप्रिंट I think ऊपर रहता था। तो कैमरा लेंस रिमूव कर दिया सबसे फर्स्टली। अगर किसी का कैमरा लेंस टूट जाए तो पूरा सेट खोलने की ज़रूरत नहीं है, बैक पैनल खोलने के बाद कैमरा लेंस चेंज हो सकता है, ठीक है। तो <clears throat> के मैं इसके डाउन पैनल के जो सब बोर्ड जिसे हम कहते हैं, तो इसके भी मैं स्क्रू खोल लेता हूँ। ऊपर देखिए चार नट ही थे इसमें, दो अधूरा काम किया, हो सकता है इसकी फिटिंग प्रॉपरली ना हो, तब भी कई बार ऐसा था जो इसका कनेक्टर होता है display का वो प्रॉपरली नहीं रिमूव होता। मैं इसके जो स्क्रू है वो नीचे की ओर कर लिए, ठीक है। तो मैं सिम ट्रे की ओर से ये देखिए मैं इसे ओपन कर रहा हूँ। तो आपने सेफली ये ओपन करना है, मैं भी इसे बिल्कुल आराम से, ये देखिए रिमूव हो गया। सो ये फ्रेंड ये देखिए इसने टेपिंग लगाई है कनेक्टर के ऊपर, मीन्स इसके कनेक्टर में प्रॉब्लम हो सकता है। और ये सब बोर्ड के कनेक्टर के ऊपर भी इसने टेपिंग लगाई है। ये क्यों लगाई है? बैटरी को प्रोटेक्ट करने के लिए नहीं, बैटरी तो ग्लू से भी हो सकती है प्रोटेक्ट। सो यहाँ पे मैं इसे रिमूव करके, ओहो ये देखिए फिंगरप्रिंट के नीचे आपको दिखाई दे रहा है कुछ, ये चार्जिंग इसका जो display का जो पत्ता है वो कनेक्ट नहीं है, पत्ता मैं बोल रहा हूँ कनेक्टर जिसे कहते हैं, वो कनेक्ट नहीं है इसमें, ठीक है। ओके मैं एक बार कनेक्ट करके इसको चेक कर लेता हूँ, ठीक, क्या पता ऑन हो जाए इजीली, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि कई बार कैम कॉम्बो लगाती बार सही से नहीं लगा हो तो थोड़े टाइम के लिए चलता है, फिर वो कॉम्बो की ही प्रॉब्लम होती है। सो ये देखिए ये वर्क नहीं कर रहा है, नहीं ये लगाने पे भी कोई काम नहीं कर रहा है। ओके सो फ्रेंड ये देखिए इसका मैंने रिव्यू है, देखिए इसमें तीन कैमरे है, कनेक्टर है, फिंगरप्रिंट है, ठीक है, सब बोर्ड का पत्ता है। ये मैंने सब कुछ आपको इसमें डिफाइन करवा दिया, आपको दिख रहा है, ठीक है। तो ये ज़्यादा लंबी हो जाएगी वीडियो, इसलिए मैं यहीं पे इसको क्लोज़ कर रहा हूँ। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको रिपेयर करके इसे दिखाऊंगा। For watching my YouTube video and मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।